सो हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे sem ki fali और बैगन की सब्ज़ी पारंपरिक तरीके से, जैसे मेरे यहाँ बनता है। तो ये सब्ज़ी को कैसे साफ़ किया जाता है वो देख लेते हैं पहले। सबसे पहले इसकी नसों को अलग करते हैं इस तरीके से और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया जाता है। मैं आपको दूसरा भी करके एक दिखाती हूँ। ये जो नस रहती है ना, ये गलती नहीं, इसे निकाल दिया जाता है। और ये स्पेशली बड़ों को ज़्यादा अच्छा लगता है, बच्चों को नहीं पसंद आता है। मेरे घर पे तो बच्चे नहीं खाते हैं, झूठ नहीं बोलना चाहिए, और बड़ों को बहुत अच्छा लगता है। तो उनके लिए मैं ये बना रही है सब्ज़ी। और स्पेशली इसका जो मसाला है, कच्चा मसाला में हमारे यहाँ पे बनता है, उसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। तो मैंने यहाँ इसे सर्व कर लिया है। अब कटोरे में लिया है पानी और नमक, और इसमें मैं बैगन डालूँगी। तो बैगन को कट करके डालेंगे ना, अगर कीड़े वगैरह रहेंगे तो वो ऊपर आ जाते हैं। तो ये टिप आपको याद रखना, जब भी बैगन कट करें तो पानी में नमक डाल दीजिए, उससे कीड़े ऊपर आ जाएँगे। अब यहाँ पे मैंने कुछ लहसुन की कलियाँ ली हैं, एक चम्मच अदरक का टुकड़ा लिया है और हल्दी लिया है। तो अब इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो यही मेन मसाला है हमारा, इसे कच्चा मसाला कहा जाता है। और अच्छे से इसे मैं पीस लूँगी। आप चाहो तो ब्लेंडिंग जार में भी पीस सकते हैं। तो स्पेशली मेरे घर पे सिलबट्टे का मसाला सब ज़्यादा पसंद करते हैं, तो <laughs> मैं इसलिए इस तरह से पीसती हूँ। एकदम महीन सरसों का दाना पीसना है और इसे पीसने के बाद मैं इसे कटोरी में उठा लेती हूँ। तो लीजिए, यहाँ पे मसाला हमारा बन के रेडी हो गया है। तो अब बढ़ते हैं किचन में। और यहाँ पे मैंने sem ki fali को कट कर लिया, दो आलू धो के कट कर लिए हैं और बैगन भी कट करके रख लिया था, मसाला भी तैयार है। तो सबसे पहले यहाँ पे कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसके बाद एक चम्मच पचफोरन ऐड करेंगे। पचफोरन की जगह पे आप जीरा भी ले सकते हो, पचफोरन में सारी चीज़ें डली होती है। और दो तीन तेज पत्ते और हरी मिर्च जितना हम तीखा खाते हैं उतना ऐड करेंगे। और जो sem ki fali है ना, इसे अच्छे से भुनेंगे। ये हमारा मेन स्टेप है, इसे भुनना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ ये अच्छी सब्ज़ी नहीं बनेगी। क्योंकि ये जो कच्चा रहता है ना, तो वो कच्चा ही रह जाएगा, आप चाहे कितना भी पका ले, इसे अच्छे से फ्राई करना ही बहुत ज़रूरी है। अगर आप और sem ki fali में बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स पाए जाते हैं और इसकी सब्ज़ी बहुत ही सुपर टेस्टी, सुपर डिलीशियस बनती तो है ही, लेकिन ये बहुत ही सेहत के नज़रिए से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद सब्ज़ी होती है। तो यहाँ पे ये फ्राई हो गए हैं, तो इस तो यहाँ पे मैं सेम को निकालूँगी नहीं, बैगन को भी डाल दूँगी और इसे भी मीडियम आंच पे अच्छे से हमें फ्राई करना है, अच्छे से भूनना है। और ये एक सब्ज़ी मैं बारी बारी से इसमें ऐड करती ही जाऊँगी, इसे निकालने की ज़रूरत नहीं, साथ में ही हम पकाएंगे। और अच्छे से देखिए बैगन नरम हो गए। तो यहाँ पे हमने आलू को भी इसमें ऐड कर दिया है। फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार बना रहे हैं ये सब्ज़ी तो भी आपके घर वालों को ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और यहाँ पे इसे हम ढक के पकाएंगे और उसके बाद तीस सेकेंड के बाद देखेंगे अच्छे से इसे फिर से मिक्स करेंगे। इसे दो तीन बार इस तरह चलाते हुए मिक्स करते जाएँगे। और यहाँ पे मैंने लिया है मसाला और इसे ऐड कर देंगे। तो मसाले में मैंने हल्दी पहले से पीस लिया था तो मैं, मुझे अलग से ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके मसाले में हल्दी नहीं है तो हल्दी थोड़ा सा डाल दीजिए मतलब आधा चम्मच। और यहाँ पे एक चम्मच मैंने गरम मसाला डाला है और यहाँ पे तकरीबन आधा चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया। ये बिल्कुल ऑप्शनली है, आपको डालना है तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। अब इन सारे मसालों को थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मीडियम फ्लेम पे इन्हें भूनना है। मसाले हमें कभी भी धीमी आंच पे ही भूनना चाहिए, तेज़ आंच पे नहीं भूनना चाहिए, नहीं तो उसका पानी एकदम उड़ जाएगा और मसाले कढ़ाई में चिपक जाएँगे, कहीं कच्चा रह जाएगा और कहीं पका जल जाएगा। तो इसलिए मसाले को धीमी आंच पे ढककर भूनेंगे तो सारे इसमें अच्छे से खुशबू समाई रहेगी और अच्छे से ये पक जाएँगे। तो दो तीन मिनट के लिए और इसे हम भूनने के बाद थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसे फिर से मिक्स करेंगे। और ये देखिए हमारे मसाले अच्छे से पक गए हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी पानी लिया है और इसे अच्छे से हम डाल देंगे इसके अंदर और इसे मीडियम फ्लेम पे फिर से पकने देंगे तीन से चार मिनट के लिए और उसके बाद हमारी सब्ज़ी बनके पक रेडी हो जाएगी। <laughs> और यहाँ पे हमारी सेम और आलू बैंगन की सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ इसे। बहुत ही टेस्टी सी लग रही है आलू बैंगन sem ki sabji कच्चे मसाले में। तो हमारे यूपी में अक्सर इस तरीके से बनाया जाता है। आपके यहाँ किस तरीके से बनाया जाता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आपके कमेंट का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहता है। तो अगली बार इस तरह से सब्ज़ी ज़रूर ट्राई करना। बाय बाय, कल फिर मिलेंगे।